अर्थवस्ता को रफ्तार देने के लिए सरकार GST घटाने पर विचार कर रही है। सरकार आर्थिक वृद्धी दर की रफ्तार बढ़ाने के लिए कई चीजों पर GST में कमी करना चाहती है। जिससे आटो सेक्टर में चमक लोटेगी। अभी आटो कमपनियों को GST के लावा एक से बाईस फीसुदी का कमपन्सेशन सेस भी देना पड़ता है। सडक परिवहन और राजिमार्ग मंतरी नितिन गटकरी ने भी हाइब्रिड सहित दूसरे वाहनों पर GST घटाने की अपील की है। दरसल मांग में आई गिरावट की वज़ा से देश के वाहनों ध्योग को पिछले 21 सालों में सबसे कम बिकरी का सामना करना पड़ रहा है। आपको पता दे कि आर्थिक सुस्ती ने आटो सेक्टर के बाद बिस्किट कमपनियों के हालत खस्ता कर दी है। बिस्किट कमपनी पारले अपने 10,000 करमचारियों की छटनी करने जा रही है। अगस्त में 98,202 करोर रुपे का GST कलेक्शन हुआ जबकि जुलाई में 1,2,000 करोर रुपे का GST कलेक्शन हुआ था। आर्थिक जानकार भी मानते हैं कि फिलहाल एकनौमी से मंदी को दूर करने के लिए सरकार को टेक्स करम करना चाहिए। ताकि मांग बढ़े और कंपनियों को राहत मिले। अब 20 सितंबर को फैसला होगा भी आटो और FMCG गुर्स पर। GST घटेगा या नहीं।